दोस्तों, भगवान कृष्ण का मनमोहक रूप देखकर हर कोई मंत्रमुग्ध हो जाता है। ऐसे में अगर आप भी कान्हा की तरह सुंदर और गुणवान संतान की कामना करते हैं तो जन्माष्टमी पर किए गए कुछ खास उपाय बेहद ही कारगर साबित हो सकते हैं, क्योंकि जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप की पूजा की जाती है। हर गर्भवती महिला की इच्छा होती है कि उनका शिशु भगवान कृष्ण की तरह बुद्धिमान, सुंदर, मनमोहक और थोड़ा नटखट भी हो। तो अगर आप भी ऐसा चाहते हैं तो 6 सितंबर 2023 को जन्माष्टमी आने वाली है। हालांकि दोस्तों, आपको बता दूं कि इस बार जन्माष्टमी 6 सितंबर और 7 सितंबर यानी कि दोनों ही दिन मनाई जाएगी, लेकिन आप 6 सितंबर को व्रत रख सकती हैं। और दोस्तों, जन्माष्टमी वह दिन होता है जब भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था और श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार श्री कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि, रोहिणी नक्षत्र, वृषभ राशि और बुधवार के दिन हुआ था। और दोस्तों, आपको बता दूं कि इस बार जन्माष्टमी का दिन बहुत खास होने वाला है, क्योंकि जन्माष्टमी बुधवार के दिन ही आ रही है। इसलिए दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन गर्भवती महिलाएं कुछ खास उपाय करके अपने होने वाले शिशु को भगवान श्री कृष्ण की तरह बुद्धिमान, मनमोहक, सुंदर और नटखट बना सकती हैं। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं कि इस बार श्री कृष्ण पूजा का समय क्या रहेगा और गर्भवती महिलाएं इस दौरान क्या उपाय करें जिससे कि उन्हें सुयोग्य संतान की प्राप्ति हो। तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं कि श्री कृष्ण पूजा का समय क्या रहेगा। तो पूजा का समय 6 सितंबर 2023 रात्रि ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट पर शुरू होगा और 7 सितंबर 2023 प्रातः बारह बजकर बयालीस मिनट तक समाप्त हो जाएगा। और बात करें पूजा अवधि की तो पूजा अवधि 46 मिनट की रहेगी। तो आइए अब जान लेते हैं कि जन्माष्टमी के दिन आपको क्या-क्या करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले भगवान श्री कृष्ण को भोग लगाएं। गुणवान संतान की प्राप्ति के लिए जन्माष्टमी के दिन नंदलाला को लड्डुओं का भोग लगाएं। फिर इस प्रसाद को गर्भवती महिला को खिला दें। इससे गर्भ में पड़ा शिशु भगवान श्री कृष्ण की तरह गुणवान और तेजस्वी होगा। इसके अलावा जन्माष्टमी के दिन गर्भवती महिलाएं दूध में चीनी, केसर, ड्राई फ्रूट्स मिलाकर भगवान श्री कृष्ण को भोग लगाएं और इसके बाद इस दूध को पी लें। इससे गर्भवती महिला के गर्भ में पड़ा शिशु अत्यंत तेजस्वी और गुणवान होता है। इसके अलावा दोस्तों, आपको बता दूं कि श्री कृष्ण को मक्खन और मिश्री बहुत ज्यादा पसंद है, इसलिए जन्माष्टमी के दिन आप भगवान श्री कृष्ण को मक्खन और मिश्री का भोग जरूर चढ़ाएं और उसके बाद इसे गर्भवती महिला को प्रसाद के रूप में खिला दें। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आप ये चाहती हैं कि आपका शिशु भगवान श्री कृष्ण की तरह बुद्धिमान, गुणवान और तेजस्वी हो तो आपको जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण को झूला जरूर झुलाना है। साथ ही दोस्तों, झूला झुलाते समय आपको भगवान श्री कृष्ण का ध्यान करना है और गोपाल मंत्र का जाप जरूर करना है। और जो दंपति संतान सुख से वंचित हैं, जिन्हें संतान की चाह है, उन्हें जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण को झूला जरूर झुलाना चाहिए और गोपाल मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। इसके अलावा जो दंपति पुत्र प्राप्ति की इच्छा रखती हैं और वो गर्भवती हैं तो जन्माष्टमी के दिन उन्हें भगवान श्री कृष्ण को पीले रंग की वस्तुओं का ही भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान श्री कृष्ण को खीर का भोग लगाएं और खीर में केसर जरूर डालें। इससे आपको भगवान श्री कृष्ण की तरह ही सुंदर और बुद्धिमान पुत्र की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही दोस्तों, आपको जन्माष्टमी के दिन अपने कक्ष में भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप की तस्वीर जरूर लगानी है और आप चाहें तो मोरपंख भी अपने कमरे में रख सकते हैं। इससे आपकी पुत्र प्राप्ति की इच्छा जरूर पूरी होगी। इसके साथ ही दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन आपको भगवान विष्णु की आराधना जरूर करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जन्माष्टमी के दिन जब आप भगवान विष्णु की आराधना करती हैं तो इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होती है। साथ ही साथ गर्भावस्था के दौरान किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती है और शिशु सुंदर और तेजस्वी जन्म लेता है। वैसे तो दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन व्रत रखना काफी शुभ माना जाता है, लेकिन व्रत रखने से पहले आप ये सुनिश्चित कर लें कि आपकी Pregnancy बिल्कुल स्वस्थ चल रही हो, आपको Pregnancy के दौरान कोई भी कॉम्प्लिकेशन ना हो। और अगर आपको Pregnancy के दौरान कोई कॉम्प्लिकेशन है या आपको कोई समस्या हो रही है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें, उसके बाद ही आप जन्माष्टमी के दिन व्रत रखें। तो दोस्तों, ये थी जानकारी krishna janmashtami के बारे में। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।